मेरे प्यारे बहन भाइयों, आपको सबको Dhanteras की बहुत बड़ी शुभकामनाएँ। भगवान आपके घर में हमेशा धन की वर्षा करके रखे। मेरे आप भगवान से यही प्रार्थना है। मैं आपको आज Dhanteras का दिन है तो Dhanteras की थोड़ी सी विधि बताना चाहती हूँ, जिसे आप सुनिए और सुन करके आप लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिए। बोल सांचे दरबार है की जय, बोल लक्ष्मी माता की जय, बोल गणेश जी महाराज की जय। कार्तिक लगते ही तेरस को Dhanteras कहते हैं। Dhanteras के दिन एक मिट्टी का दीपक बना लें। बाद में रात को जीमने के बाद सिर्फ औरतें दीपक का pujan करें और दीपक में तेल डाल, उसमें चार बत्ती एक कौड़ी डाल कर छेद कर लें और दीपक जला दें। जल का छींटा दें, रोली चावल चार सुहाल, थोड़ा सा गुड़, फूल, दक्षिणा, धूप रख दें। चार फेरी लगाकर बाद में दीपक उठाकर उसे घर के आगे रख दें। सुबह दीपक में कौड़ी निकाल कर रख दें। यदि Dhanteras के दिन आपके घर में कोई पुराना बर्तन हो तो उसे बदल कर नया ले आएँ या कोई चांदी का सिक्का या बर्तन कुछ भी खरीदारी आज के दिन कर सकते हैं। Dhanteras के दिन थोड़ा सा ये खरीदने का नियम होता है। अगर किसी को कोई दुर्घटना में टालने का है कि शंका होती है तो कुछ इस प्रकार से करें कि यमराज भैंसे पर सवार होकर आते हैं, तो इसलिए Dhanteras के दिन दीप का दान जरूर करना चाहिए, जिससे यमराज से तुम्हारी रक्षा हो सके। फिर इसके बाद आती है नरक चतुर्दशी। चतुर्दशी के दिन, इस दिन भगवान श्री कृष्ण ने नरकासुर का वध किया था, इसलिए इसे नरक चतुर्दशी भी कहते हैं और छोटी DIWALI भी कहते हैं। इस दिन चीचड़ी के पौधे के सहित जल से स्नान करना चाहिए और शाम को यमराज के लिए दीपदान करना चाहिए। इस दिन भगवान श्री कृष्ण नरकासुर का अवतार किया था, इसलिए इसे नरक चतुर्दशी भी कहते हैं। ये, ये नरक चतुर्दशी होती है, इसे हिंदुओं में ज़रूर मानते हैं। और छो फिर इस मान करके फिर इस दिन छोटी DIWALI भी मनाई जाती है। तो छोटी DIWALI को आटा का एक दिया बना में और उसमें, उसमें बत्ती जलाई जाती है। तो आटा, तेल, हल्दी का उबटन बनाएं और उसे लगाएं, बाद में नहाएं। पट्टे के नीचे तेल का दिया जलाकर गर्म पानी से सिर सहित नहाएं। भोजन करने से पहले इस प्रकार पूजा करें कि एक थाली में पूजा की सामग्री, एक कच्चा दिया, एक चौमुखा दिया, आटे का चार मुंह वाला दिया बना लें और या फिर बाजार से भी खरीद के भी ला सकते हैं।
और छो, तेरह छोटे दिए लगाएँ, उसमें तेल और बत्ती डाल दें। जो पूजा दिए दिए पर तेल, रोली, चावल, गुड़, धूप, अबीर, गुलाल, फूल, चार सुहाली दक्षिणा चढ़ाएँ। शाम को पहले गद्दी की पूजा करें, फिर बाद में घर आकर पूजन करें, सारी सामग्री चढ़ा दें। घर पर ही इसी प्रकार की पूजा करने के बाद सारे दिए जलाकर कमरों में, रसोई में, चौक में, सीढ़ी में सब जगह रख दें और गणेश जी और लक्ष्मी जी को भी धूप दिखा दें। इस तरीक़ा से छोटी दिवाली का पूजन होता है। फिर उसके बाद आती है बड़ी दिवाली। बड़ी दिवाली को सभी लोग मनाते हैं, सभी पूजा करते हैं, सभी हिंदुओं में। तो उसमें बताऊँ होती हूँ कि क्या क्या सामान की ज़रूरत होती है जो हम हिंदुओं में करते हैं। दो कच्चे दिए, दो चार मुख वाले दिए, बीच में रख, दोनों कोनों में तीस छोटे दिए रख दें। दिए में तेल डालकर, बत्ती डालकर दिए जला लें। बाद में मोली रोली, चावल, फूल, गुड़, अबीर, गुलाल, धूप, चार सवाली, गुड़, दक्षिणा चढ़ाएँ और फेरी दें। पहले पुरुष पूजा करें, बाद में स्त्रियाँ। पूजा करने के बाद सब कमरों में, चको, चौक में, रसोई में सारे दिए रख दें। एक चार मुख वाला दिया और छह छोटे दिए लक्ष्मी जी के आगे रखें। लक्ष्मी जी का व्रत पूजा करने के बाद खाना खाएँ और तिजोरी में गणेश जी, लक्ष्मी जी रख दें। पूजा करने के बाद आपकी जो भी श्रद्धा हो अपनी बहुओं को रुपए दें। एक नाल की बत्ती जलाकर, दिए में बत्ती लगाकर जलाएँ। रात को बारह बजे पूजा करें, दूसरा दुपट्टा बिछाकर उस पर एक लाल कपड़ा बिछाएँ और एक जोड़ी मंगाया हुआ गणेश लक्ष्मी रखें। पासी रुपये सवा सेर चावल, गुड़, चार केले, मूली, हरी ग्वार फली, दक्षिणा, चार सुहाल डालकर लड्डू उसे जिमा दें। दिए में काजल पालें, वो काजल पुरुषों को लगाएँ, फिर स्त्रियाँ लगा दें, उसकी सारी रात निगरानी करें, वो दिया सारी रात जलना चाहिए। वो अखंड ज्योत भी कहलाती है लक्ष्मी माता की। बड़ी दिवाली को रात के बारह बजे पूजा करने के बाद चूने अथवा गेरू से रूबे के चक्की, चूल्हा वो सब पर निशान बनाते हैं, तिलक लगाते हैं और छाछ बजाते हुए कि लक्ष्मी जी के आओ, लक्ष्मी जी आओ, दरिद्री जाओ, लक्ष्मी जी आओ, दरिद्री जाओ, ऐसे करके को बजाते हैं और सारा कूड़ा घर के बाहर डाल देते हैं और बेलन पीछे रख देते हैं। उसके बाद लक्ष्मी जी की कहानी वगैरह सुनते हैं। इस प्रकार हिंदुओं में दिवाली मनाई जाती है। दिवाली की सब परिवारों को, सब बहन भाइयों को, सबको दिवाली की मेरी शुभकामनाएँ। वो लक्ष्मी माता की जय।